तू हंड़ेट दिये में से यह बाउंस बैक ले रहा है इसको खरदारी करें स्टॉक का नाम है जेमार इंफ्रा जेमार इंफ्रा में पिछले एक मेने से गिरावट के बाद अभी यह स्टॉक यहां से बाउंस बैक और बढ़िया उपर का मूव दिखाने को तयार है 35 रुपे, 35 रुपे स्टॉक का नीचे में सपोर्ट है उपर में पहरा टार्गेट बनेगा 40 रुपे का दूसरा टार्गेट बनेगा 40 रुपे का और जन्दी यह लेवल सुपर में देखने को मिल सकते हैं ओप्शन के जरी भी आपर ट्रेड ले जा सकता है चानिस वाला कॉल अभी एक रुपे पे ट्रेट कर रहा है इसको भाई करें पचास पैसे का नीचे में स्टॉप्रोस लगाए उपर में दो रुपे से लेके तीन रुपे तक के टारगे जीमार इंपर के चानिस के कॉल के अंदर देखने को मिल सकते हैं और स्पॉट लेवल से चानिस रुपे से लेके साड़े ब्यालिस तक के टारगे जल्दी ही जीमार इंपर में देखने को मिलने चीए घरदारी करें वह सेलान एक्स्प्लोरेशन का 163 रुपे के आज पास अनेल जी करेंट लेवल है स्टॉप के अब मुझे लगता है जिस तरह से स्टॉप का टेक्निकल सेट अप है लंबी एक अच्छी कंसॉलिडेशन दौर से यह स्टॉप बुज़र चुका है एक वी शेप रिकवरी हाँ पर कुछ हफ्तों पहले आई उसके बाद एक साइडवेस कंसॉलिडेशन लगा का कुछ हफ् लगते हुए देखी और इस तरह से और और नाच्रोल गैस के प्राइस में जबरदस तेजी बनी हुई है और क्यूंकि यह कंपनी और गैस के एक्स्प्रोरेशन के बिजनस में है मुझे लगता है इस कंपनी को आगे तलके काफी फायदा हो सकता है और टेक्निकल सेट अप अल्रेडी बहुत अच्छा बनता हुए नजर आ रहा है तो मुझे लगता है सेलान एक्स्प्रोरेशन को यहां पर करेंट लेवर्स पर खरीदारी करके चलें एक साल के नजरी से यहां पर दो सो पचास-धाई-सो रुपे तक के टार्गेट आते हुए नजर आ सकते हैं 140 र अल्रेशन को यहां पर दो सकते हैं